Now students, this is now the thrill game has started. अब हम ये देखते हैं कि 1and1.com को यूज करते हुए, यानी ये एक सर्विस प्रोवाइडर है, एक वेब होस्ट है, होस्टिंग सर्विस प्रोवाइडर है, इसको यूज करते हुए हम डोमेन नेम को एक्चुअली कैसे रजिस्टर करवा सकते हैं और अपनी ओनरशिप में ले सकते हैं। बिफोर आई प्रोसीड फर्दर, ये मैं सिर्फ डेमो पर्पसेस के लिए आपको प्रेजेंट कर रहा हूं। मतलब इसका कहने का ये है कि आप इसके अलावा कोई और सर्विस प्रोवाइडर भी आप चूज कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। ये सिर्फ मैंने आपको एक मतलब एक फ्लो बताना है कि हम डोमेन को रजिस्टर कैसे करवा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, जैसे ही आप ब्राउजर पर लिखेंगे 1and1.com तो you will land up with this web page. अब यहां पे सबसे पहले, जैसा मैंने आपको पहले ही बताया, सबसे पहले आपने ये देखना है कि आपने कोई वेबसाइट का नाम यानी डोमेन जो भी आपने अपने online स्टोर के लिए नाम चूज किया है वो आपने पहले फाइनल करना है। पहली चीज तो ये है, but the game does not end here. अब आपने ये भी देखना है कि जो नाम आपने चूज किया है क्या वो नाम किसी और ने तो नहीं ऑलरेडी कैप्चर कर लिया। तो इसका तरीका ये होता है कि आप एक नाम नहीं चूज करते, आप दो तीन नामों की लिस्ट बना लेते हैं अपने बिजनेस के लिए, जो भी आपका रेलिवेंट, अ, अ, बिजनेस है, और उसके बाद आप you start with the search of your domain name. तो उसके लिए आप समझें कि डोमेन नेम के को सर्च करने के लिए एक सर्च इंजन है हमारे पास 1and1.com। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था, मैं यहां दोबारा रिपीट करता हूं, डोमेन नेम दुनिया में यूनिक है, यानी दो बंदों, दो बंदे एक डोमेन नेम को ओन नहीं कर सकते। ये बात आपने दिमाग में रखनी है। तो लेट्स सपोज मैंने डोमेन नेम फाइनल किया junk dot com for example, सिर्फ समझाने के लिए मैंने अब गेट नाउ क्लिक किया, तो गेट नाउ बेसिकली इस नाम को सर्च करेगा उस डेटाबेस में जहां पे सारी डोमेन्स पड़ी हुई हैं। अब यहां पे देखें, स्ट्रेंज, इसने मुझे कहा we are sorry, junk dot com is already taken. What does this mean? इससे मुराद ये है कि जो पहले मैं आपको बात कह रहा था ना, अनफॉर्चुनेटली वो सही साबित हुई है कि जो नाम मैंने फाइनल किया था वो नाम कोई और ऑलरेडी यूज कर चुका है और ऑलरेडी, अ, वो उसको यूज कर रहा है, यानी अनफॉर्चुनेटली मैं इस नाम को परचेज नहीं कर सकता आसान लफ्जों में। तो इसका मतलब है कि I have to search for an other name जो, और उसके बाद मुझे फिर देखना है कि क्या जो नाम मैं फाइनल कर रहा हूं क्या वो अवेलेबल है कि नहीं। लेट सपोज मैं यहां पर लिखता हूं, पहले मैंने जंक लिखा था, अब मैं लिखता हूं junkies dot com for example. Let suppose ये अब क्या कहता है, मैंने दोबारा सर्च किया और उसने अब इट्स सर्चिंग, वो भी डेटाबेस में सर्च कर रहा है। अगेन वो कह रहा है junkies dot com is taken, लेकिन अब साथ देखें, साथ ना मुझे वो नीचे ऑप्शंस भी दे रहा है। अब फॉर एग्जांपल मैं अगर online स्टोर ओपन करना चाह रहा हूं तो this might be you know a good option कि जंकीज डॉट स्टोर ये एक एक्सटेंशन है। मैंने इसे किया कॉपी और मैंने यहां पे किया paste, and then I try again to check it out. अब आप ये देखें, गुड न्यूज इज कि your domain is now available. अब यहां पे जो चीज आपने दिमाग में रखनी है वो ये है कि ये Domain name available तो है, लेकिन इंटरनेट के ऊपर it happen a lot of time, और आप ये करके भी देखिएगा कि जिस डोमेन को आप सर्च कर रहे होते हैं ना, if you don't purchase it, यानी आप थोड़ा गैप दे दे अगर डोमेन को परचेज करने के लिए, तो आफ्टर सम टाइम वो डोमेन कोई और खरीद लेता है। मतलब बहुत सारे लोग या इंटरनेट के ऊपर सिर्फ आप ही नहीं है जो इस डोमेन को देख रहे हैं, there are lot of other guys also. So let suppose मैंने ये फाइनल कर लिया कि मैंने जंकीज डॉट स्टोर मैंने परचेज करना है। अब आगे उसका बिल आ रहा है कि एक साल के लिए जो इसकी कॉस्ट है वो 9.99 यूएस डॉलर है, जो भी एक्सचेंज रेट चल रहा है उस वक्त, तो अराउंड हजार रुपए एक साल की कॉस्ट है। Let suppose if I से कि हाँ जी आई वांट टू कंटिन्यू। अब यहां पे मेरे पास आ रहा है शॉपिंग कार्ट, और शॉपिंग कार्ट में देखें जंकीज डॉट स्टोर मेरे पास अवेलेबल हो रहा है। मैंने कंटिन्यू पे क्लिक किया, जब कंटिन्यू पे क्लिक किया तो उसके बाद वो ये कह रहे कि जी आपने वेबसाइट के साथ क्या वेबसाइट, डोमेन और ईमेल एड्रेस भी चाहिए। अब आप नोट करें वही बात कि एक तो डोमेन नेम है जो मैं परचेज कर रहा हूं, अब साथ उसने लिखा है वेबसाइट भी। इसका मतलब ये है कि क्या मैं 1and1.com से वेबसाइट यानी वेबसाइट की होस्टिंग यानी डेटा की होस्टिंग और डोमेन क्या मैं एक साथ परचेज करना, यानी दोनों चीजें एक ही सर्विस प्रोवाइडर से परचेज करना चाह रहा हूं या नहीं। यानी आसान तो यह है कि मैं एक सर्विस प्रोवाइडर से बात करूं जिसको मैं डोमेन और वेबसाइट यानी डेटा के मैं पैसे दूं। तीसरी चीज ईमेल एड्रेसेस। फॉर एग्जांपल मेरी वेबसाइट थी जंकीज, जंकीज डॉट स्टोर, तो जो फॉर एग्जांपल मेरे यूजर्स हैं, जो मेरे इंटरनल यूजर्स हैं, उनका मैं ईमेल, ईमेल एड्रेस भी तो बनाना चाहता हूं ना। जैसे फॉर एग्जांपल Shiraz at Gmail dot com है। तो जो at the rate of Gmail dot com है ना, वो डोमेन है। अब अगर मैं ये पैकेज परचेज करता हूं तो at the rate of junkies dot store, जो भी मेरा एम्प्लॉय का नाम है या जो भी मेरे यूजर का नाम है, at the rate of junkies dot store मैं ईमेल क्रिएट कर सकता हूं। ये इस पैकेज का पार्ट है। तो इफ आई ऑप्ट फॉर के कंटिन्यू टू कार्ट, यानी मैं कहता हूं शॉपिंग कर, हम कंटिन्यू हम रखते हैं, तो अब ये मुझे पूरी की पूरी लिस्ट दिखा रहा है कि जी 0.99 फॉर 12 मंथ का बिल बनता है ग्यारह आशारिया एट एट यूएसडी, और मैंने सेव किए हैं जो भी कंपनी की पैकेज चल रहा है eighty four you eighty four dollar. If I browse down तो यहाँ पे कंटिन्यू का टैप है, मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो मुझे वो अब आखिरी लैंडिंग पेज पे ले गया। अब यहाँ पे आपने अगर तो आपका अकाउंट पहले मौजूद है तो आप यहाँ पे साइन इन आप कर जाएंगे, नहीं है तो you will just go to create new account, अपनी सारी की सारी इंफॉर्मेशन देंगे आप, अपना पासवर्ड रखेंगे और then you will add your payment options and then you are done with. तो जो भी आप यहाँ पे ईमेल एड्रेस देंगे उस ईमेल एड्रेस पे आपको, अ, एक ईमेल आ जाएगी कि you have successfully purchased this domain name, और जो भी आपने क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन दी होगी आपके क्रेडिट कार्ड से पैसे कट जाएंगे और आपको एक एसएमएस और ईमेल आ जाएगी। And then what will happen at the end of the day, you will be sole owner of this domain name, और इस डोमेन नेम के ऊपर आप वेबसाइट को होस्ट भी कर सकते हैं और ईमेल एड्रेस भी बना सकते हैं। ये जेनेरिक तरीका है किसी भी डोमेन नेम को परचेज करने का, रजिस्टर करवाने का। मैंने परचेज मैंने कर ली, लेकिन what I have done actually here is कि मैंने डोमेन नेम को रजिस्टर करवा लिया है, अ, जंकीज डॉट स्टोर के नाम से।